Hello viewers, welcome to my channel. दोस्तों, आज हम बात करेंगे nomenclature Of Refrigrants, यानी कि Refrigrants को कैसे हम नाम देते हैं। तो ये जो बेसिकली आया है ये ASHRAE से आया है, जो है American Society of Heating Refrigeration and Air Conditioning Engineers. ये जो है अमेरिकन एक इंजीनियर्स की सोसाइटी है जिन्होंने जो है इसके लिए Refrigrants के लिए जो है nomenclature दिया। और दूसरा जो इसमें है ASHRAE, यानी कि जो इंडियन का है, Indian Society of Heating Refrigeration and Air Conditioning Engineers, ये जो है ASHRAE इंडियन सोसाइटी है। तो Refrigrants में बेसिकली, अ, हम पहले जो आता है सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन refrigerant. तो अगर केमिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन वो होता है जिसमें कार्बन और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है, उसको हम कहते हैं सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। तो जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन refrigerant है उनके बारे में पहले बात करेंगे। अगर chemical formulla refrigerant की मान लो हम ये लेते हैं C M H N F P C L Q, यानी कि जो है ये है कार्बन, हाइड्रोजन, फ्लोरीन, क्लोरीन। और जो ये मैंने नीचे एम एन पी क्यू यहाँ पे लिखा है, ये है यानी कि कितने कार्बन है, कितने हाइड्रोजन है, पी डिनोट करता है कितने फ्लोरीन है और क्यू डिनोट करता है कितने क्लोरीन है। तो अगर ये chemical formulla है तो हम refrigerant को कैसे नाम देंगे, तो उसके लिए सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में ये फार्मूला यूज़ होती है, R M minus one N plus one P. ये उनके बीच में इंटू नहीं होता है, ये एक्चुअली ये, ये एक अलग नंबर है, ये एक अलग नंबर है और ये अलग है एक। तो अगर अगर फार्मूला ये है M minus one N plus one P, तो हम एग्जाम्पल में देखेंगे कि कैसे ये फार्मूला अप्लाई करते हैं, कैसे हम refrigerant को chemical formulla में इस आर फार्मूला में कन्वर्ट करते हैं, कैसे हम नाम देते हैं। अगर C C F two C L two हमारे पास chemical formulla है किसी refrigerant की, तो इसमें जो है यहाँ पे कार्बन तो एक ही है, यानी कि M is equal to one, क्योंकि सी एम, तो एम के बदले सी एम, एम कार्बन एक ही है तो M is equal to one. N जो है हाइड्रोजन का जो नंबर है, तो हाइड्रोजन इसमें है ही नहीं तो एन ज़ीरो आएगा। सी एल फ्लोरीन जो है वो दो है, तो फ्लोरीन के लिए पी है, पी इसमें दो है, और क्लोरीन जो है उसके लिए क्यू है और क्लोरीन दो है, तो Q is equal to two. तो अब ये फार्मूला इसमें हम अप्लाई करेंगे, R R M minus one, M एक है तो वन माइनस वन, एन ज़ीरो है तो ज़ीरो प्लस वन, और पी, पी कितने हैं दो, तो यहाँ पे दो लगाएंगे। तो आर वन माइनस वन ये ज़ीरो हो गया, ज़ीरो प्लस वन वन हो गया, और ये टू टू, तो आर ज़ीरो वन टू, तो इसको हम आर वन टू लिख सकते हैं, ज़ीरो लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो ये हो गया आर ट्वेल्व refrigerant जो है, उसकी chemical formulla ये थी, तो मैंने उसको यहाँ से इसमें कन्वर्ट कर दिया। अब अगर पहले तो ये chemical formulla में मैंने refrigerant उसमें जो उसका नाम होता है कैसे ये हम देते हैं। अब अगर आर ट्वेंटी टू है तो उसको chemical formulla में कैसे हम नाम देंगे? तो पहले हम यहाँ पे हमेशा याद रखना, यहाँ पे ज़ीरो लगाएंगे हम, आर ज़ीरो टू टू लिखेंगे। तो क्योंकि ज़ीरो हम फिर हटा सकते हैं, जैसे यहाँ पे ज़ीरो आया था तो हमने फिर हटा दिया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो आर ज़ीरो टू टू लिखेंगे, फिर फार्मूला यही लगाएंगे R M minus one N plus one P, R M minus one N plus one P. तो ये हो गया नंबर ऑफ कार्बन एटम कितने हैं, तो ज़ीरो है तो एम माइनस वन के ज़ीरो के बराबर, क्योंकि एक दो ये तीन है तो ये भी तीन है, तो ये एम माइनस वन ज़ीरो के बराबर है। तो M minus one is equal to zero, M is equal to one, क्योंकि मैंने इस वन को इज इक्वल टू के इस साइड ले लिया। अब एन प्लस वन ये टू के बराबर है, N plus one is equal to two, तो एन ये वन जो है इस साइड ले लिया तो एन इज इक्वल टू वन, क्योंकि ये वन इस टू से माइनस हो जाएगा। और पी, पी भी टू है तो P is equal to two, ये एज इट इज़ रहेगा। अब जो यहाँ पे फार्मूला है इसमें ये फार्मूला हम यूज़ करते हैं, N plus P plus Q is equal to two M plus two. तो ये फार्मूला अप्लाई करेंगे तो एन पी क्यू एम, ये चार चीज़ें हमें चाहिए। एम है हमारे पास, एन है, पी है, मगर क्यू नहीं है, तो क्यू हम इस फार्मूला से निकालेंगे। तो N plus P plus Q is equal to two M plus two, तो एन जो निकला हुआ है वन, पी भी निकला हुआ है टू, क्यू नहीं है हमारे पास, ये अब आएगा is equal to two M, two M जो है यहाँ पे निकला हुआ है वन प्लस टू, तो इनको मल्टीप्लाई करके हम देखेंगे लास्ट में क्या आएगा, और इनको इस साइड लेके जाएंगे तो Q is equal to one. अब हमारे पास सारी चीज़ें आ गई, तो क्यू भी हमारे पास आ गया। Now compare with C M H N F P C L Q. अब हम इस chemical formulla से इसको कंपेयर करेंगे तो हमें chemical formulla मिलेगी। कार्बन एज इट इज़ रहेगा, एम कितना है हमारे पास, एम वन है तो C one, H, H as it is है, एन कितना है, एन भी वन है तो वन, और पी कितना है फ्लोरीन के लिए, पी जो है वो टू है हमारे पास तो दो, और क्लोरीन के लिए क्यू, क्यू अभी हमने निकाला एक, तो ये आ गया, तो ये बन गया C H F two C L, C H या C H C L F two ऐसे हम लिख सकते हैं, C H F two C L. तो इसी को हम बोलते हैं आर ट्वेंटी टू, क्योंकि आर ट्वेंटी टू का हमने निकाला C H C L F two, ये आर ट्वेंटी टू refrigerant की chemical formulla है। तो हम दोनों निकाल सकते हैं, अगर ये फार्मूला हमें दी होगी chemical formulla तो उसको refrigerant में आर फार्मूला में कैसे करेंगे, और अगर आर टू फार्मूला में होगा तो हम इसको chemical formulla में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो ये सिंपल हम यहाँ से कर सकते हैं। हम दूसरी एग्जांपल लेते हैं आर वन टू थ्री। तो अगर R one two three refrigerant होगा तो सिंपल इसमें ये फार्मूला लगाएंगे R M minus one N plus one P, तो एम माइनस वन वन के बराबर होगा, तो ये यहाँ से जाके प्लस होगा तो M is equal to N plus one two के बराबर होगा, तो N plus one is equal to two, N is equal to one, क्योंकि ये यहाँ से सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, और पी थ्री के बराबर सिंपल होगा। अब कंपेयर करेंगे इस फार्मूला से जो ऊपर मैंने बताया C M H N F P C L Q, तो सी एम के बदले यहाँ पे लगाएंगे एम जो है यहाँ पे रखेंगे two, C two H, N के बदले रखेंगे सिंपल वन, और पी के बदले रखेंगे सिंपल थ्री, और क्यू जो है सी एल, तो क्यू यहाँ पे निकालेंगे, जैसे N plus P plus Q is equal to M plus two, पहले यहाँ से निकालेंगे तो क्यू भी आ गया, तो इसमें क्यू टू आ गया तो टू रखेंगे, तो ये बन गया C two H C L two F three. तो ये फार्मूला हो गई किस refrigrant की, आर वन टू थ्री की। या हम ऐसे भी लिखते हैं C H C L two, फिर यहाँ पे क्योंकि दो कार्बन है, कार्बन एक यहाँ पे लिखेंगे, फिर यहाँ पे लिखेंगे सी एफ थ्री, तो या ऐसे लिख सकते हैं या ऐसे लिख सकते हैं। तो ये आ गया refrigerant वन ट्वेंटी थ्री का सिंपल, हमने कैसे इसकी chemical formulla निकाल ली। अब दूसरा जो आता है unsaturated hydrocarbon refrigerant. Unsaturated होता है जिसको कार्बन और कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है, जो केमिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा। तो अब unsaturated हाइड्रोकार्बन जो है उसके बारे में बात करेंगे। तो इसमें एग्जांपल अगर हम देखेंगे तो इथाइलिन की लेंगे, सी टू एच फोर जो है, तो इसमें जो है सी एच टू यानी कि सी और एच इस साइड में दो, फिर डबल बॉन्ड कार्बन यहाँ से फिर दो सी एच। तो इसमें फार्मूला में थोड़ा सा डिफरेंस है। तो यहाँ पे R one M minus one N plus one Q, ये तीनों चीज़ें सेम है, मगर यहाँ पे हमेशा वन आएगा पहले, आर एक वन यहाँ से एडिशनल आता है unsaturated कार्बन में। तो आपको कैसे पता चलेगा सैचुरेटेड है कि unsaturated है? जैसे ही आर वन पहले लगा होगा तो वो unsaturated होगा, अगर वन नहीं है तो simple R M minus one N plus one Q तो वो सैचुरेटेड होगा। और इसमें जो है N plus P plus Q is equal to two M है, खाली टू एम, वहाँ पे टू एम प्लस टू था, यहाँ पे simple N plus P plus Q is equal to two M. तो यहाँ पे हम सिंपल अब निकालेंगे, जैसे ethylene C two H four में निकाला तो ये कार्बन हो गई इसके दो, एम इसमें टू है, एन जो है नेट हाइड्रोजन वो फोर है, एन फोर, और क्यू इसमें ज़ीरो है क्योंकि इसमें कोई फ्लोरीन या क्लोरीन है ही नहीं, तो क्यू ज़ीरो। तो आर वन वन अपना आएगा एज इट इज़ जो फार्मूला का है, M minus one, M two है टू माइनस वन, और एन प्लस वन, एन कितना है फोर, फोर प्लस वन, और क्यू कितना है ज़ीरो। तो ये निकले, ये आएगा आर वन अपना ही है, टू माइनस वन तो वन रहेगा, फोर प्लस वन फाइव और ज़ीरो एज इट इज़। तो ये जो है आर वन वन फाइव जो refrigrant है हमें, इसको हमने जो इसको हम इथाइलिन chemical formulla जो है इथाइलिन, तो उसको हमने यहाँ पे इसमें कन्वर्ट कर दिया है सिंपली। तो ऐसे हम ये कर सकते हैं, ये unsaturated के लिए है। अब तीसरा जो आता है तीसरा सिंपल आता है इनऑर्गेनिक रेफ्रिजरेंट। अभी हम बात कर रहे थे ऑर्गेनिक रेफ्रिजरेंट की, यानी कि जिसमें ऑर्गेनिक में क्या होता है, जिसमें कार्बन होगा और हाइड्रोजन होगा या ऑक्सीजन होगा, तो कार्बन उसमें मैंडेटरी होता है। अब इन इनऑर्गेनिक रेफ्रिजरेंट की बात करेंगे, जैसे अमोनिया है, वाटर है, कार्बन डाइऑक्साइड है। तो इनऑर्गेनिक में हम कैसे पहचानेंगे? इनऑर्गेनिक में हमेशा जो है सेवन हंड्रेड पहले आएगा, प्लस उसका जो है जो रेफ्रिजरेंट होगा उसका मॉलिक्यूलर वेट। तो इनऑर्गेनिक हम सीधे पता चलेगा, जैसे आर सेवन हंड्रेड पहले होगा प्लस मॉलिक्यूलर वेट। मान लो अमोनिया है, तो अमोनिया में क्या है, मॉलिक्यूलर वेट उसका सेवनटीन है, प्लस उसका जो नेम है आर सेवन हंड्रेड, तो seven hundred as it is आएगा, प्लस उसका मॉलिक्यूलर वेट ऐड करेंगे तो simple R seven one seven. तो ये अमोनिया का जो है नॉमेनक्लेचर, उसमें रेफ्रिजरेंट में ये नाम आता है आर सेवन वन सेवन. तो जो जिसमें भी सेवन हंड्रेड होगा तो आप जान लो कि वो इनऑर्गेनिक रेफ्रिजरेंट है। जैसे वाटर है, उसका मॉलिक्यूलर वेट एटीन है, तो आर सेवन हंड्रेड सिंपल करेंगे प्लस एटीन करेंगे तो seven hundred eighteen, R seven one eight. Air जो है उसका ट्वेंटी नाइन मॉलिक्यूलर वेट है और R seven hundred plus twenty nine तो सेवन टू नाइन आ गया। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है तो फोर्टी फोर मॉलिक्यूलर वेट है तो R seven four four simple आएगा। तो जिसमें भी आर सेवन हंड्रेड पहले आएगा तो आप समझ लो कि वो इनऑर्गेनिक रेफ्रिजरेंट है। तो अब मॉलिक्यूलर वेट यहाँ पे कैसे, पहले ये हमें पता होना चाहिए कि उस वो जो हमें इनऑर्गेनिक रेफ्रिजरेंट हमारे पास है जिसकी मॉलिक्यूलर फार्मूला होगी, तो उसका हम कैसे निकालेंगे मॉलिक्यूलर वेट। तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ सिंपल मॉलिक्यूलर वेट कैसे निकाल। दोस्तों मॉलिक्यूलर वेट के लिए सिंपल हमें पहले पता होना चाहिए, पहले तो एटम होता है उसका जो है पहले एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए, फिर उसका एटॉमिक मास, उसके बाद उसका मॉलिक्यूलर वेट या मॉलिक्यूलर मास निकाल सकते हैं। मान लो कार्बन है, उसकी एटॉमिक नंबर सिक्स है, तो एटॉमिक मास सिंपल उसका डबल होता है तो ट्वेल्व हो गया। और ऑक्सीजन जो है उसका एटॉमिक नंबर आठ है और एटॉमिक मास उसका डबल एटीन हो गया। अब मॉलिक्यूलर वेट, ये जो पूरा मॉलिक्यूल है कार्बन डाइऑक्साइड, तो उसका हमें मॉलिक्यूलर वेट निकालना है। वो कैसे निकालेंगे? कार्बन का ट्वेल्व है सिंपल एटॉमिक मास और ऑक्सीजन का सिक्सटीन है, मगर ऑक्सीजन दो है तो इंटू टू तो थर्टी टू हो गया। तो थर्टी टू प्लस ट्वेल्व इन दोनों का प्लस करेंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड का आ गया टोटल फोर्टी फोर। ऐसे हम निकालते हैं एटॉमिक वेट और वो यहाँ पे ऐड करके हमें आएगा इनऑर्गेनिक रेफ्रिजरेंट का रेफ्रिजरेंट जो फॉर्मूला है वो आएगा। तो दोस्तों ये पूरी नॉमेनक्लेचर ऑफ रेफ्रिजरेंट के बारे में था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और कमेंट कीजिए।